इस वीडियो में हम जानेंगे कि कॉल आने पर बॉर्डर लाइट कैसे जलाए जाता है तो अकर आप भी अपने मुबाइल में कॉल आने पर कुछ इस तरह के बॉर्डर लाइट लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाज तक देखिएगा इस वीडियो में आप जानें इसका लिंक आपको वीडियो के दिस्क्रेप्सर में मिल जाएगा आप लिसे डाइरेक्ट इंस्ट्रॉल कर सकते हैं इस्टॉल करने के बाद बाद लिए पर आपको थोड़ा सा शार समध्य लगेगा और उपर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक means करनेके बात तो पहले इसे अन कर लेना है यहां पर क्लर क्लिक करके जो भी कलर रखना चाहते हैं आप अन इस color को select करते हैं यहां पर down पर click करते हैं उसके नीचे आपको mix color है तो इसे on कर दीजिए on कर देने के बाद आपको 2-3 color यहां पर border light में आ जाएगा उसके नीचे आपका duration है आप कितना second का रखना चाहते हैं इसे घटा बढ़ा सकते हैं इस पीड आप कितना रखना चाहते हैं यहां से रख सकते हैं और उसके नीचे है thickness इसे घटा बढ़ा सकते हैं घटाने बढ़ाने पर आपका border का जो चोड़ाई लंबाई है वह यहां से घटेगा बढ़ेगा तो आप जितना अपने border को रखना चाहते हैं जितना चोड़ाई लंबए रखना चाहते हैं उसे यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं और बस इतना ही शेटिंग करना है और सेटिंग करने के बाद आपके मुबाइल में जब कोई incoming call आएगा तो आपको यहां पर इस तरह का बॉर्डर लाइट जलेगा उपर में यहां पर आपको दो अप्शन है ग्लैक्षी और फ्लैसिंग इस पर क्लिक करके आप जो भी अच्छा लगे उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहां पर दो कलर आपको मिल जाता है तो यहां से हम इस पर क्लिक कर देते हैं और कॉल करके देखते हैं कि मेरा जो बॉर्डर लाइट है कैसा जल रहा है तो यहां पर call आ चुका है और आप देख सकते हैं कि मेरे mobile में कुछ इस तरह का border light जल रहा है जो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है तो इस तरह से आप अपने mobile में incoming call पर border light लगा सकते हैं तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक किजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा